So hi friends, this is Amit और आप देख रहे हैं Admission Academy. यहाँ पे हम बात करेंगे jee mains 2023 के लिए safe score IIIT College के लिए, Indian Institute of Information Technology इसका मतलब होता है, और एनआईटी के लिए ऑलरेडी हम वीडियो बना चुके हैं और जीएफटीआई के लिए भी बहुत जल्द वीडियो इसी चैनल पे आएगा। तो आप अगर इस चैनल पे फर्स्ट हैं तो सब्सक्राइब करें। अगर इसी तरह का इन्फॉर्मेशन आपको इंग्लिश लैंग्वेज में चाहिए तो मेरा मेरा पहले का चैनल जो कि इन्फॉर्मेशन एंड एजुकेशनल वीडियो के नाम से है उसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे फर्स्ट अटेम्प्ट के बारे में। जैसा आपको पता है फर्स्ट अटेम्प्ट का डेट अनाउंस हो चुका है। अगर कोविड का ज़्यादा सिचुएशन होता है तो वो पोस्टपोन हो सकता है, बट अभी अभी के हिसाब से that is as of now जो डेट है वो 24 से 31 ऑफ जनवरी है, जिसके रिगार्डिंग ही हम बात करेंगे यहाँ पे सारे कैटेगरी के लिए, general, EWS, OBC, SC, ST, male, female, सारे स्टूडेंट के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो top 5 IIIT से। तो यहाँ पे जो भी मार्क्स हम बताएंगे वो मॉडरेट पेपर के लिए, इजी और हार्ड पेपर में कितना मार्क्स चाहिए होगा उसके लिए आप मेरा मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल वीडियो देख सकते हैं। वहाँ पे मॉडरेट के क्रॉसपॉन्डिंग जो ईजी मार्क्स होगा या हार्ड हार्ड पेपर के लिए मार्क्स होगा वो आप देख सकते हैं। उसका वीडियो का लिंक आपको आई बटन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जो कि मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल के नाम से है। तो यहाँ पे अगर आप जनरल का बात करें तो सीएससी के लिए 145, 138 marks का जरूरत है और ईसी के लिए 135, 127। मोस्टली जो IIIT College है उसमें सीएससी और ईसी ब्रांच ही होते हैं। कुछ कुछ College में आईटी ब्रांच भी है और एक दो College में मैकेट्रॉनिक्स एंड मैकेनिकल ब्रांच भी है। तो एक और बात हम बता देते हैं, जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी में ज़्यादा फर्क नहीं होता है कट ऑफ में, बट अगर आप कंपेयर करें रिलेटिवली एससी कैटेगरी का एनआईटी और IIIT के लिए तो बहुत ज़्यादा फर्क आएगा, क्योंकि एक तो ऑब्वियसली आपको पता है रिजर्वेशन उन लोग का बहुत ज़्यादा है, और दूसरा कि उन लोगों के लिए फी लगता है IIIT College में, एनआईटी में ट्यूशन फी नहीं लगता है, सिर्फ हॉस्टल और खाने का लगता है। तो इसलिए यहाँ पे फी लगता है तो बहुत बच्चे नहीं जाना चाहते हैं, इंस्टेड वो लोअर ब्रांचेज में चले जाते हैं एनआईटी में ही। तो चलिए आगे बात करते हैं ईडब्ल्यूएस के बारे में। 137, 130 marks रिक्वायर होगा सीएससी ब्रांच के लिए, ईसी के लिए 128, 119 और ओबीसी के लिए 138, 132 marks सीएससी के लिए और ईसी के लिए 129 और 121 marks मेल एंड फीमेल के लिए। एससी के लिए 60 और 55 सीएससी के लिए, ईसी के लिए 55 एंड 51। और अगर आप एसटी के लिए बात करते हैं तो 57 एंड 53 marks सीएससी के लिए और ईसी के लिए 52 एंड 47 marks. तो चलिए अब top 10 IIIT के बारे में बात करते हैं। जनरल 138, 133 marks सीएससी के लिए, ईसी के लिए 127, 122 marks, ईडब्ल्यूएस के लिए 132 एंड 127 सीएससी के लिए, ईसी के लिए 120 और 116 marks, ओबीसी के लिए 133 और 128 marks सीएससी के लिए और ईसी के लिए 122 एंड 118 marks, एससी के लिए 52, 48 सीएससी के लिए, ईसी के लिए 7 एंड 42 marks रिक्वायर होंगे मेल और फीमेल स्टूडेंट के लिए। एसटी के लिए 49, 46 सीएससी के लिए, ईसी के लिए 44 एंड 40 marks.
अगर आप बात करते हैं top 20 triple IT college के लिए तो जनरल के लिए 122, 117 marks चाहिए होगा, सीएससी के लिए, इसी के लिए 110 और 106। तो ये जो भी marks हम बता रहे हैं ये मॉडरेट पेपर के लिए, जो कि टिपिकल जेई का पेपर होता है। अगर उसमें कुछ ऊपर या नीचे होता है डिफिकल्टी में, कभी इजी आ जाता है कभी हार्ड आ जाता है, वो आपको ही पता है क्योंकि डिफरेंट शिफ्ट होते हैं। तो उस केस में आपका marks थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा। जैसा कि ईजी के लिए थोड़ा ज़्यादा marks चाहिए, हार्ड के लिए थोड़ा कम। कितना चाहिए उसके लिए आप मेरा दूसरा वीडियो marks वर्सेस परसेंटाइल का देख सकते हैं, उसमें तीनों तरह के पेपर के लिए परसेंटाइल बताया गया है कि कितना marks पे क्या आएगा। तो ईडब्ल्यूएस के लिए 114 और 108, सीएससी के लिए, ईसी के लिए 105 और 99 marks, ओबीसी 112, 105 और सीएससी, ईसी 103, 97, एससी के लिए 45, 40 एंड जो कि सीएससी के लिए है और ईसी के लिए 40 एंड 35, एसटी के लिए 40 एंड 35 सीएससी के लिए और ईसी के लिए 35 एंड 30। अब अगर बात करें आप लोअर ट्रिपल IT का, तो ये जनरल के लिए 104 और 98 marks चाहिए सीएससी के लिए, ईसी के लिए 95 एंड 88 marks. अगर आप ईडब्ल्यूएस का बात करें 95 एंड 90 marks सीएससी के लिए, ईसी के लिए 86 एंड 80 marks और ओबीसी के लिए 97, 92 सीएससी के लिए, ईसी के लिए 88, 84, एससी के लिए 42, 37 जो कि सीएससी के लिए, ईसी के लिए 37, 32 और एसटी के लिए 36, 32 सीएससी के लिए, ईसी के लिए 31 एंड 27। तो ये जो भी marks हैं ये मॉडरेट पेपर के लिए और फर्स्ट अटेम्प्ट के लिए। सेकंड अटेम्प्ट में ऑब्वियसली थोड़ा बहुत ज़्यादा marks करना होगा क्योंकि कॉम्पिटिशन थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा। तो ये था सारे ट्रिपल IIT का सेफ स्कोर क्या होना चाहिए हर एक कैटेगरी के लिए, मेल फीमेल सारा हम डिस्कस किए हैं, सीएससी और ईसी दोनों तरह के ब्रांचेस के लिए। तो hope you have find this information very useful for you. तो आप सब्सक्राइब करें इस चैनल को, शेयर करें और लाइक करें ताकि दूसरे लोग भी इसको देख सकें। Thank you.